सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। आज एक कहानी सुनाते हैं आपको, Sukhi jiwan ka rahasya। एक राजा था। राजा के पास सभी तरह की सुख सुविधाएं और हर समय असंख्य सेवक सेविकाएं हर समय उनकी सेवा में उपलब्ध रहते थे। राजा को किसी चीज की कमी नहीं थी, फिर भी राजा उसके जीवन के से सुखी नहीं था, क्योंकि वह अपने स्वास्थ्य को लेकर काफी परेशान रहता था। वो सदा बीमारियों से घिरे रहते थे। राजा का उपचार बड़े-बड़े वैद्यों द्वारा किया गया, परंतु राजा स्वस्थ नहीं हो सके। समय के साथ राजा की बीमारी बढ़ती जा रही थी। राजा की बढ़ती बीमारी से राज दरबार चिंतित हो गया। राजा की बीमारी दूर करने के लिए दरबारियों द्वारा नगर में ऐलान करवा दिया गया कि जो भी राजा का स्वास्थ्य ठीक करेगा उसको असंख्य स्वर्ण मुहरें दी जाएगी। यह सुनकर एक वृद्ध राजा का इलाज करने राजा के महल में गया। वृद्ध ने राजा के पास आकर कहा, महाराज, आप आज्ञा दे तो आपकी बीमारी का इलाज मैं कर सकता हूँ। राजा की आज्ञा पाकर वह बोला, आप किसी पूर्ण सुखी मनुष्य के वस्त्र पहनिए, आप अवश्य स्वस्थ और सुखी हो जाएंगे। वृद्ध की बात सुनकर राजा के सभी मंत्री और सेवक जोर जोर से हंसने लगे। इस पर वृद्ध ने कहा, महाराज, आपने सारे उपचार करके देख लिए, यह भी करके देखिए, आप अवश्य स्वस्थ हो जाएंगे। राजा ने उसकी बात से सहमत होकर सेवकों को सुखी मनुष्य की खोज में राज्य की चारों दिशाओं में भेज दिया, परंतु उन्हें कोई पूर्ण सुखी मनुष्य नहीं मिला। प्रजा में सभी को किसी न किसी बात का दुख था। अब राजा स्वयं सुखी मनुष्य की खोज में निकल पड़े। अत्यंत गर्मी के दिन होने से राजा का बुरा हाल हो गया और वह एक पेड़ की छाया में विश्राम हेतु रुका। तभी राजा को एक मजदूर इतनी गर्मी में मजदूरी करता दिखाई दिया। राजा ने उससे पूछा, क्या आप पूर्ण सुखी हो? मजदूर खुशी खुशी और सहज भाव से बोला, भगवान की कृपा से मैं पूर्ण सुखी हूँ। यह सुनते ही राजा भी अति प्रसन्न हुआ। उसने मजदूर को ऊपर से नीचे तक देखा तो मजदूर ने सिर्फ धोती पहनी थी और वह गाढ़ी मेहनत से पूरी पसीने से तरबतर थी।
राजा ने यह देखकर समझ गया कि सर, श्रम करने से एक आम मजदूर भी सुखी है और राजा कोई श्रम नहीं करने की वजह से बीमारी से घिरे रहते हैं। राजा ने लौटकर उस वृद्ध का उपकार मानकर उस उसे असंख्य स्वर्ण मुद्राएं दी। अब राजा स्वयं आराम और आलस छोड़ श्रम करने लगे। परिश्रम से कुछ ही दिनों में राजा पूर्ण स्वस्थ और सुखी हो गए। कथा का यही सार है कि आज हम भौतिक सुख सुविधाओं के इतने आदी हो गए हैं कि हमारे शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति क्षीण होती जा रही है। इससे हम जल्द ही बीमारी की गिरफ्त में आ जाते हैं। अतः स्वस्थ और Sukhi jiwan ka rahasya यही है कि थोड़ा बहुत शारीरिक परिश्रम जैसे योगा, ध्यान, भ्रमण आदि अवश्य करें। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।
ऐसा मैं दिक्कत।